जिनको बहुत अधिक कबज रहता है वो थोड़ा ऐसा त्रिफला चोन ले सकते हैं उससे भी लाब ना हो तो एक बहुत जबरदस अमने चोन बनाये वह शुद्धी चोन वो तो एक दो ग्राम ही लेलो रात को एक दो ग्राम मात रह और प्रश्चरी शुद्ध हो जाते हैं में हैं कबज के साथ तो उनको आवी पत्ती कर चुन दे देते हैं उसमें मुक्ता शुक्ती और मोती पिष्टी थोड़ी सी मिला देते हैं तो पूरा CDT का अमले पित्त का और constipation कबज का पूरा समाधान हो जाते हैं जिनको बहुत अधिक दस्त लगते हैं उनको तो फिर थोड़ा अनार खिलाते हैं दही चाश का प्रियोग कराते हैं दूद घी मीठा बंद कर देते हैं कोड़ जारिष्ट चार-चार चमच खाने के बाद कोटच घनवटी दो-दो गोली और बिलवादी चोड़ गंगाधर चोड़ सो-सो ग्राम और दस-दस ग्राम फिर शंक कपरदक मुक्ता शुक्ति भस मेला करकि ये दो-दो-तीन-तीन ग्राम पाउडर खिला देते हैं कोला